किसी भी मनुष्य का सभी बाहरी कार्यों से विरक्त होकर किसी एक कार्य में लीन हो जाना ही meditation यानी ध्यान है। आशय ये है कि किसी एक कार्य में किसी का इतना लिप्त होना कि उसे समय, मौसम और अन्य शारीरिक जरूरतों का बोध न रहे, इसे ही ध्यान कहते हैं। ध्यान एक प्रकार की क्रिया है जिसमें इंसान अपने मन को चेतन की एक विशेष अवस्था में लाने की कोशिश करता है। meditation का उद्देश्य लाभ प्राप्त करना भी हो सकता है या meditation करना अपने आप में एक लक्ष्य हो सकता है। इसमें अपने मन को शांति देने से लेकर आंतरिक ऊर्जा या जीवन शक्ति का निर्माण करना हो सकता है, जो हमारी जिंदगी में सकारात्मकता और खुशहाली लाती है। meditation यानी ध्यान से मन एक दीपक की लौ की तरह अटूट हो जाता है। हमारी समस्या ये है कि हम खुद को ही नहीं जानते। हम में से ज्यादातर लोगों ने खुद से कभी मिलने की कोशिश ही नहीं की। meditation हमें खुद से मिलाता है और जब हम खुद को जान जाते हैं तो हमें पता चलता है कि जिंदगी जादुई है। meditation किसी भी व्यक्ति की जिंदगी बदल सकता है। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में हम सब खुशियों के पीछे भाग रहे हैं। हमारा मन हमेशा भविष्य की खुशियां पाने में लगा रहता है और वर्तमान की खुशियों को व्यर्थ जाने देता है। वो कभी ये नहीं समझ पाता कि खुशियां कहीं बाहर नहीं, किसी भविष्य में नहीं, बल्कि अभी है, यही है, उसके अंदर है, उसके अंतर्मन की शांति में है और इस खुशी को लगातार महसूस कराने वाला माध्यम ही ध्यान है। ध्यान करने के लिए स्वच्छ जगह पर स्वच्छ आसन पर बैठकर साधक अपनी आंखें बंद करके अपने मन को दूसरे सभी संकल्प विकल्पों से हटाकर शांत कर देता है और ईश्वर, गुरु, मूर्ति, आत्मा, निराकार, पर ब्रह्म या किसी की भी धारणा करके उसमें अपने मन को स्थिर करके उसमें ही लीन हो जाता है। जब भी हो सके, जैसे भी हो सके, अपने मस्तिष्क को, अपने क्रोध को, सबको, तनाव को अपने कंट्रोल में करके ध्यान में बैठने की कोशिश अवश्य करें।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना न भूलें।